हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका all Oneday and other exam channel पे। तो इस वीडियो में आपको काफ़ी अच्छी और काफ़ी बड़ी, काफ़ी बढ़िया न्यूज़ बताने वाले हैं कि आप सभी के लिए यूपी में माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन आई बोर्ड द्वारा चालीस हज़ार अधिक शिक्षकों की भर्ती कराई जानी है 2020 में। जी हाँ दोस्तों 2020 की सबसे बड़ी भर्ती आने वाली है, आपकी चालीस हज़ार शिक्षक भर्ती होगा। इसके बारे में जो है न्यूज़ आया है, मैं आपको न्यूज़ दिखाऊँगा। अगर आपको न्यूज़ अच्छा लगता है तो लाइक से सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों, क्योंकि हमारा काम है जो न्यूज़ आता है आप सबके पास पहुँचाना। ठीक है, अगर किसी को मिल जाता है न्यूज़ तो कोई बात नहीं, आप यहीं से वीडियो बंद कर सकते हैं। अगर नहीं मिलता है तो प्लीज़ वीडियो देखें और पूरा देखें, लाइक शेयर अपने दोस्तों भी भी शेयर करें और सब्सक्राइब करके चैनल तब जाएँ। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
लाल बटन को दबाएँ और सब्सक्राइब करें हमारे इस YouTube चैनल को और इस बगल वाली घंटी को बजा दीजिए और हमारे चैनल से आप जुड़े रहिए और लगातार नए नए लेटेस्ट वीडियो पा।
तो दोस्तों आप सभी को पता है जैसा कि यूपी में जो है अड़सठ हज़ार पाँच सौ और उनहत्तर हज़ार जो शिक्षक भर्ती थी उसमें से अड़सठ हज़ार पाँच सौ की लगभग लगभग पूरी हो चुकी है, कुछ बचे हैं पोस्ट, ठीक है, लेकिन उनहत्तर हज़ार की जो भी है अभी तक मामला कोर्ट में अटका हुआ है, अभी तक इसका कोई निर्णय नहीं आया है, ठीक है। अब उसके बाद अभी 2020 में फिर से शिक्षकों की भर्ती के लिए आवेदन लिए जाने की संभावनाएँ चलने की प्रक्रिया शुरू होने वाली है, क्योंकि अभी आपको बता दूँ लॉकडाउन की वजह से थोड़ा रुक गया है, डिले है, लेकिन जो न्यूज़ निकल कर आई है मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों, क्योंकि मेरा काम है न्यूज़ देना। अच्छा बुरा अगर आपको लगता है तो आप लाइक डिसलाइक करके आपके हमें बता सकते हैं, साथ ही साथ आप हमें चैनल सब्सक्राइब और शेयर करके भी हमारे उत्साहन बढ़ा सकते हैं। तो देखिए दोस्तों मैं बता दूँ कि जैसे अभी अड़सठ हज़ार पाँच सौ के बाद उनहत्तर हज़ार जो प्रक्रिया है वो अभी तक कोर्ट से लटकी हुई है, अभी तक नहीं डिसाइड हुआ है, और उसी के साथ साथ अभी चालीस हज़ार के लिए फिर से हुआ चल गया है, यानी कभी अभी पूरी होती है कि नहीं होती है कोई कह नहीं सकता, क्योंकि यूपी का कोई भी भर्ती जल्दी से पूरी नहीं होती है। लेकिन जो न्यूज़ मैं आपको दिखाता हूँ दोस्तों, इसमें लिखा है देखिए, खाली शिक्षक पदों पर भर्ती प्रक्रिया शुरू हो, यानी कि शुरू हो ये बोला जा रहा है। आप देखिए पूरा न्यूज़ इसमें क्या है, माजरा क्या है, आप यहाँ समझिए। देखिए यहाँ पर लिखा गया है कि प्रदेश के माध्यमिक विद्यालयों में खाली, देखिए खाली बोला है कि चालीस हजार, देखिए चालीस हजार पदों के लिए अधियाचन चयन बोर्ड के पास अक्टूबर 2019 में ही आ गया था, यानी कि 2019 में ही इसका अधियाचन भेजा जा चुका है, अक्टूबर में, वो भी समझ लीजिए पाँच सात महीने हो चुके हैं, अभी तक इसका कोई निर्णय नहीं आता। जो पदों की संख्या वो चालीस हज़ार है, यानी कि चालीस हज़ार आपकी वैकेंसी आएगी जब आएगी तो इससे ज़्यादा ही होगी, कम नहीं होगी। आगे यहाँ लिखा कि देखिए इन पदों का अधियाचन मिलने के बाद चयन बोर्ड की ओर से इन पदों का सत्यापन करवाया गया है। देख सकते हैं सत्यापन भी हो चुका है। इसमें आगे दिया जा रहा है कि आप सभी को पदों का सत्यापन पूरा होने के बाद इसके लिए भर्ती प्रक्रिया शुरू हो। इससे पहले ही प्रदेश में नए शिक्षा आयोग के गठन की प्रक्रिया शुरू हो गई है। ये सब चीज़ें निकल के आ रहा है। आगे आप देखें यहाँ पर कि नई शिक्षा आयोग के गठन की प्रक्रिया चालू होने के चलते चयन बोर्ड के सामने उपाहोह की स्थिति है कि खाली पदों को कैसे भरा जाए आगे फिर लिखा जा रहा है कि प्रतियोगी छात्रों ने प्रदेश सरकार से उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के ज़रिए माध्यमिक विद्यालयों में खाली जो चालीस हज़ार पदों को भरने की मांग की है। यानी कि यानी जो मांग किया जा रहा है, जो खाली पद है, उसे जल्दी से जल्द भरा जाए और उसका अधियाचन भेजा जा चुका है। लेकिन अब संभावना यही है कि जैसे लॉकडाउन समाप्त होता है, एक दो तीन महीने, चार महीने के अंदर यह भी आवेदन के लिए यानी कि अधियाचन आ जाएगा। हमें यही आशा है। आपको क्या लगता है कि आता है कि नहीं आता, भर्ती पूरी होगी नहीं होगी ये नहीं लगता, लेकिन अगर खाली पद है तो जल्द ही इसका भी अधियाचन आ जाएगा और आप सभी के लिए चालीस हज़ार जो वैकेंसी है फिर से आने वाली है। कैसा लगा आपको वीडियो, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब पर कमेंट्स बॉक्स में जाकर जरूर बताएं। बहुत बहुत धन्यवाद।